नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। आज हम जानेंगे कि मौन अमावस्या क्यों रखी जाती है और इसकी क्या है कथा। माघवास अमावस्या को ही मौनी अमावस्या कहा जाता है। इस दिन मौन रहना चाहिए, इसलिए इस vrat को मौन धारण करके समापन करने वाले को मुनि पद की प्राप्ति होती है। ये दिन सृष्टि संचालक मनु का जन्म दिवस भी है। इस दिन गंगा स्नान तथा दान दक्षिणा का विशेष महत्व है। ऐसी मान्यता है कि मौन रहने से आपको आत्मबल मिलता है। तो चलिए अब जानते हैं मौनी अमावस्या की कथा। पुराणों के अनुसार कांचीपुरी में एक ब्राह्मण रहता था। उसका नाम देव स्वामी तथा उसकी पत्नी का नाम धनवती था। उसके सात पुत्र और एक पुत्री थी। पुत्री का नाम गुणवंती था। ब्राह्मण ने सातों पुत्रों का विवाह करके बेटी के लिए वर खोजने अपने सबसे बड़े पुत्र को भेजा। उसी दौरान किसी पंडित ने पुत्री की जन्म कुंडली देखी और बताया, सप्तपति होते होते ये कन्या विधवा हो जाएगी। तभी पंडित ने पूछा, हे पंडित जी, मेरी बेटी के इस वैधव्य दोष का निवारण कैसे होगा भला? पंडित ने कहा, पुत्र, सोमा का पूजन करने से वैधव्य दोष दूर होगा। फिर सोमा का परिचय देते हुए उन्होंने बताया, वह एक धोबिन है, उसका निवास स्थान सिंहल द्वीप है। उसे जैसे तैसे प्रसन्न करो और गुणवंती के विवाह से पूर्व उसे यहाँ बुला लो। तब देव स्वामी का सबसे छोटा लड़का बहन को अपने साथ लेकर सिंहल द्वीप जाने के लिए सागर तट पर चला गया। सागर पार करने की चिंता में दोनों एक वृक्ष की छाया में बैठ गए। उस पेड़ पर एक घोंसले में गिद्ध का परिवार रहता था। उस समय घोंसले में सिर्फ गिद्ध के बच्चे थे। गिद्ध के बच्चे भाई बहन के क्रियाकलापों को देख रहे थे। सायकाल के समय उन बच्चों की यानी गिद्ध के बच्चों की माँ आई तो उन्होंने भोजन नहीं किया। वे अपनी माँ से बोले, माँ माँ, नीचे दो प्राणी सुबह से भूखे प्यासे बैठे हैं। जब तक वे कुछ खा नहीं लेते तब तक हम भी कुछ नहीं खाएंगे। तब दया और ममता के वशीभूत गिद्ध माता उनके पास आई और बोली, मैंने आपकी इच्छाओं को जान लिया है। इस वन में जो भी फल फूल कंद मूल मिलेगा मैं ले आती हूँ, आप भोजन कर लीजिए। मैं प्रातःकाल आपको सागर पार कराकर सिंघल द्वीप की सीमा के पास पहुंचा दूंगी। और वे दोनों भाई बहन माता की सहायता से सोमा के यहाँ जा पहुंचे। वह नित्य प्रातः उठकर सोमा का घर झाड़ कर लीप देते। एक दिन सोमा ने अपनी बहुओं से पूछा, अरे हमारे घर कौन बुराता है, कौन लीपता पोतता है, तुम्हें पता है क्या? सारी बहुओं ने कहा, अरे माँ जी, हमारे सिवाय और कौन बाहर से इस काम को करने आएगा, आप ही बताएं भला। किंतु सोमा को उनकी बातों पर विश्वास नहीं हुआ। एक दिन उसने रहस्य जानना चाहा। वह सारी रात जागी और सब कुछ प्रत्यक्ष देखकर जान गई। सोमा का उन भाई बहन से वार्तालाप हुआ। भाई ने सोमा को बहन संबंधी सारी बात बता दी। सोमा ने उनकी श्रम साधना तथा सेवा से प्रसन्न होकर उचित समय पर उनके घर पहुंचने का वचन देकर कन्या के वैधव्य दोष का निवारण का आश्वासन दे दिया। मगर भाई ने उसे अपने साथ चलने का आग्रह किया। आग्रह करने पर सोमा उनके साथ चल दी। चलते समय सोमा ने बहुओं से कहा, मेरी अनुपस्थिति में यदि किसी का देहांत हो जाए तो उसके शरीर को नष्ट मत करना, मेरा इंतजार करना। और फिर सोमा भाई बहन के साथ कांचीपुरी पहुंच गई। दूसरे दिन गुणवंती के विवाह का कार्यक्रम तय हो गया। सप्तपदी होते ही उसका पति मर गया। सोमा ने तुरंत अपने संचित पुण्यों का फल गुणवंती को प्रदान कर दिया। तुरंत ही उसका पति जीवित हो उठा। सोमा उन्हें आशीर्वाद देकर अपने घर चली गई। उधर गुणवंती को पुण्य फल देने से सोमा के पुत्र, जमाता तथा पति की मृत्यु हो गई। सोमा ने पुण्य फल संचित करने के लिए मार्ग में पीपल के वृक्ष की छाया में विष्णु जी का पूजन करके 108 परिक्रमाएं की। इसके पूर्ण होने पर ही उसके परिवार के मृतक जन जीवित हो उठे। तो दोस्तों, निष्काम भाव से सेवा का फल जरूर मधुर होता है। इस व्रत का यही लक्ष्य है। राधे राधे।